हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर JVVNL lineman technical helper भर्ती को लेकर आपके मन में फॉर्म शुरू होने के बाद में जो सवाल आ रहे हैं कि कौन-कौन भर सकता है, आईटीआई फीटर वेल्डर डिप्लोमा वाले भर सकते हैं क्या, एनसीवीटी एससीवीटी वाले भर सकते हैं क्या, अपेयरिंग वाले भर सकते हैं क्या, 2021-22 बैच वाले, तो ये और काफ़ी आपके मन में जो फॉर्म से संबंधित जो भी डाउट आ रहे हैं वो इस वीडियो में मैं लेने वाला हूं और आपको जो मेरे पास अभी तक आए हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है तो नीचे आप कमेंट कर दीजिएगा, वहां पे ही मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। तो ये है, और आगे भी हम इस भर्ती के ऊपर पूरी चर्चा करेंगे, आगे यहाँ पर सारी प्रोसीजर आगे, आगे टाइम टू टाइम आपको मिलती रहेगी, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों एक बात और आपको बता दूं, 2018 में ये वैकेंसी आई थी, सेम एजेंसी यहाँ पर सत्यव्रत एजेंसी चेन्नई की जो है वही उस टाइम में भी पेपर करवाया था और इस बार भी वही पेपर करवा रही है। ऑनलाइन ही उस टाइम हुआ था, ऑनलाइन ही इस टाइम होगा। तो वो पेपर्स आपके लिए I think मुझे जहाँ तक लगता है, मैं जेन्युइनली आपको बता रहा हूँ, मुझे लगता है कि वो पेपर्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। एक तो उनमें से क्वेश्चंस भी आने के पूरे चांसेस हैं और दूसरी बात अगर क्वेश्चंस नहीं आते हैं तो भी आपको पैटर्न समझने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। डेढ़ सौ क्वेश्चन एक पेपर के अंदर है, बाईस पेपर यहाँ पर उपलब्ध हैं, तो वो आप ले सकते हो। व्हाट्सअप नंबर मैं आपको बता देता हूँ, वहाँ पर आपको दे दिए जाएंगे, कुछ थोड़ा बहुत चार्ज लेते हैं वो, चौरानवे साठ एक सौ बाईस सात सौ चौबीस, इसके ऊपर आप मैसेज कर दीजिएगा, nine four six zero one two two seven two four, इसके ऊपर आप मैसेज कर दीजिएगा, आपको वहाँ पर पेपर मिल जाएंगे। डेढ़ सौ क्वेश्चन एक में है, टोटल बाईस पेपर हैं, तो देख सकते हो कितने आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, ढाई तीन हज़ार क्वेश्चन हो जाएंगे। और थ्योरी के सौ क्वेश्चन एक पेपर में है, यानी कि बाईस सौ क्वेश्चन आपके थ्योरी के हो जाएंगे, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे मुझे लगता है, जेन्युइनली मैं बता रहा हूँ आपको, बाकी आपकी मर्जी है। और अब बात करें अगर इस बार राजस्थान जीके का पार्ट यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही दे दिया गया है प्री एग्जाम के अंदर, तो राजस्थान जीके के लिए आप बेसिकली जो बुक आपको इजी लगे, जो बुक आपको पढ़ने में अच्छी लगे, वो बुक आप सेलेक्ट कर सकते हो। आपको यहाँ पर उसके अंदर मतलब ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, ऊपर ऊपर का भी अगर आप पढ़ लेते हो तो आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। तो अब हम जो इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो हम बता देते हैं। तो सबसे पहला जो डाउट है कि यहाँ पर जो आईटीआई वाले छात्र हैं, जिन्होंने ITI fitter, welder, diesel, COPA यानी कि किसी से भी आईटीआई किए, क्या वो इसमें फॉर्म भर सकते हैं क्या? तो आईटीआई वाले भर सकते हैं, पर दोस्तों उसमें कुछ स्पेशल ट्रेड्स हैं वही फॉर्म भर सकते हैं। वो आपको बता दूं, इलेक्ट्रिशियन है, वायरमैन है, और आपकी जो इलेक्ट्रिशियन से संबंधित यहाँ पर जो आईटीआई है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी इसमें नहीं है, ध्यान दें इलेक्ट्रॉनिक्स वाले नहीं भर सकते हैं। और वो मैं आपको नोटिफिकेशन में अभी देख देता हूँ। डिप्लोमा वाले, सबसे पहला जो डाउट है डिप्लोमा या, या बीटेक वाले जो हैं, तो दोस्तों वैसे तो अगर नॉर्मली रूल के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये होता है कि अगर आप, आपकी उच्चतम क्वालिफिकेशन अगर किसी ने है, उच्चतम योग्यता किसी के पास है, तो वो जो नीचे वाली पोस्ट है वो भर सकता है। जैसे कि किसी ने बारहवीं पास, बीए पास किया है तो वो दसवीं पास वाली पोस्ट भर सकता है। पर इसके अंदर दोस्तों आपकी योग्यता है वो आईटीआई स्पेशली रखी गई है। अगर आपने आईटीआई करके डिप्लोमा किया है तो आप फॉर्म भर सकते हो। अगर आपने आईटीआई करके डिप्लोमा किया है उसके बाद में आपने बीटेक किया है तो आप फॉर्म भर सकते हो, आपको कोई नहीं रोकेगा। तो डिप्लोमा वाले, और जैसे कि आपने डायरेक्ट डिप्लोमा किया है तो आप इसमें फॉर्म नहीं भर सकते, ये चीज़ आप नोट कर लें। तो डिप्लोमा वाले यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे जिन्होंने सिर्फ किया है। और एनसीवीटी, एससीवीटी वाले और बाहरी राज्य वाले, तो बाहरी राज्य वालों का पहले मैं बता दूँ कि बाहरी स्टेट के जो भी कैंडिडेट हैं फॉर्म भर सकते हैं, फॉर्म के लिए कोई मना ही नहीं है। जनरल के अंदर आपको क्वालिफाई करना होगा, बारह सौ रुपये आपकी फॉर्म फीस रहेगी और एग्जाम देने के लिए आपको राजस्थान में आना होगा। और इसके बाद में आपकी जो भी स्टेट गवर्नमेंट्स के जो रूल्स रेगुलेशन है वो आप पे लागू होंगे। और सबसे बड़ी बात इस बार यहाँ पर जो भर्ती में हुई है कि आपका प्री के अंदर 50% राजस्थान का पोर्शन आएगा, वो अगर आप क्वालिफाई कर पाते हो, यानी कि प्री एग्जाम क्वालिफाई कर पाते हो तो ही आपका सिलेक्शन होगा। तो वो आप ध्यान दें, राजस्थान का अगर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है, आप पढ़ सकते हो थोड़ा बहुत, तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। ऐसा नहीं है कि अदर स्टेट वाले नहीं भर सकते। अब जो अपीयरिंग वाले हैं और जो ट्रेड वाले, किस कौन सी ट्रेड वाले भर सकते हैं एनसीवीटी, ये हम नोटिफिकेशन के साथ में आपको दिखा देता हूँ। तो ये हम दोस्तों ऑफिशियली नोटिफिकेशन के आधार पर आ गए हैं। तीन नंबर का पॉइंट के अंदर आपको सारी चीज़ें मेंशन की गई हैं। तो इसमें आप देखोगे तो यहाँ पर कैंडिडेट्स आपके जो आईटीआई पास हैं वो यहाँ पर एनसीवीटी, एससीवीटी दोनों वाले फॉर्म भर सकते हैं। ऐसा नहीं है जैसे कि आपका एनसीवीटी जो नेशनल सेंट्रल लेवल का होता है, एससीवीटी जो कुछ क्या है आईटीआई है वो स्टेट लेवल की मान्यता प्राप्त रहती है, तो उनको एससीवीटी बोला जाता है, और जो स्टेट आपकी सेंट्रल लेवल की रहती है उनको एनसीवीटी बोला जाता है। तो काफ़ी लोग क्या रहते हैं कि पास में आईटीआई नहीं होने की वजह से एससीवीटी से कर लेते हैं। तो कुछ एग्जाम में यहाँ पर एससीवीटी को मान्य नहीं किया जाता है, पर लगभग में यहाँ पर राजस्थान के अंदर तो मान्य ही किया जाएगा, जो स्टेट्स की है उसमें तो मान्य ही किया जाएगा। तो दोनों इसमें फॉर्म भर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि अगर आपने एससीवीटी से किया तो फॉर्म नहीं भर सकते। आपने अप्रेंटिसशिप भी किया है, जैसे कि काफ़ी लोग अप्रेंटिसशिप करते हैं, दसवीं के पास अप्रेंटिसशिप करते हैं, दो साल ती, तीन साल की होती है, तो वो भी किया है तो भी आप फॉर्म भर सकते हो, ये भी आप ध्यान दें। और इसके बाद में अगर जो आपकी बात करें कि कौन सी कौन सी ट्रेड वाले फॉर्म भर सकते हैं, तो इसमें इलेक्ट्रीशियन है, लाइनमैन है, वायरमैन है, पावर इलेक्ट्रीशियन है और एसबीए नाम की कोई यहाँ पर होगी ट्रेड, वो सिर्फ यही कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। तो इसके बाद में आपकी जो आपकी बताई गई है नीचे नोट लगा के यहाँ पर मेंशन किया गया है, कैंडिडेट यहाँ पर जो आपका मस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में आपकी योग्यता है वो पूरी होनी चाहिए। यानी कि अगर आपने अभी आप अपीयरिंग में हो तो आप फॉर्म भर सकते हो, पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होगा तब आपके पास ये सर्टिफिकेट होना चाहिए, आईटीआई का मार्कशीट होना चाहिए। इसके लिए आपको एक एग्जांपल मैं बता दूं कि पिछली 2018 वाली वैकेंसी में इलेक्शन की वजह से वो वैकेंसी बहुत ही फास्ट हुई थी और जो अपीयरिंग वाले छात्रों ने फॉर्म भरा था उनके नंबर भी बहुत अच्छे आ रहे थे, क्योंकि जो इस बार भी आप देखोगे मेंस का सिलेबस है उसके अंदर 100 क्वेश्चन तो थ्योरी के आएंगे, 50 क्वेश्चन है वो यहाँ पर आपके जीके के आएंगे। तो थ्योरी के 100 क्वेश्चन में भी आपका एक नंबर का, दो नंबर का एक क्वेश्चन रहता है और उस टाइम में आपका 50 नंबर वाला एक एक, यानी कि 250 में से 200 नंबर थ्योरी के थे। तो उनमें से जो कैंडिडेट अपीयरिंग वाले होते हैं वो थ्योरी उनके टच में रहती है, तो वो अच्छी प्रिपरेशन उसकी कर पाते हैं, तो इसीलिए उन्होंने अच्छे नंबर से क्वालिफाई किया। पर बात सिर्फ इतनी मिस्टेक हो गई थी कि जो यहाँ पर था आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम तक उनका रिजल्ट नहीं आया था, रिजल्ट 10-15 दिन बाद में आया। हालांकि काफ़ी छात्रों ने कोर्ट में केस वगैरह किया, पर जो नोटिफिकेशन में मेंशन था उसके अकॉर्डिंग वो एलिजिबल नहीं थे। तो ऐसी चीज़ है। पर आप जो 2021 वाले बैच के हैं, जिनका 2000 आपका 22 में अभी आईटीआई होने वाला है जुलाई तक, वो इसमें फॉर्म ज़रूर भरें, क्योंकि इस बार यहाँ पर वैकेंसी में दो एग्जाम है, तो निश्चित है आपकी एग्जाम रिजल्ट आने तक आराम से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का टाइम आपको मिल जाएगा। तो ये चीज़ है। तो फॉर्म आपका जो अपीयरिंग वाले 2021 वाले बैच के वो तो ज़रूर भरें। अब बोलेंगे कि 2022 वाले हम भरे क्या, तो दोस्तों ये रिस्क का मामला है, हो सकता है वैकेंसी कहीं अटक जाए तो 2023 भी ले ले, पर नॉर्मली अगर देखा जाए तो चांसेस कम है। अब मैं आपको नहीं बोलूँगा कि आप इसमें फॉर्म भरें, क्योंकि अगर रिजल्ट नहीं आता तो बारह सौ रुपये आपके लगेंगे। अगर आपको बारह सौ रुपये देने हैं, आपको फॉर्म पेपर भी दे, पेपर का भी पता करना कि पेपर कैसा आता है, मैं कितना स्कोर कर सकता हूँ, तो आप फॉर्म भर सकते हो। फॉर्म के लिए कोई मना ही नहीं है। इसके बाद में आपका सर्टिफिकेट डिप्लोमा या फिर आपका इंडियन आर्मी एयरफोर्स के अंदर जो करवाते हैं, जो I T I N C V T के लिए यहाँ पर कंसिडर रहेगा, तो वो रहेगा डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग और एनी हायर जो योग्यता है not be considered to I T I N C V T S C V T N A C, यानी कि जो डिप्लोमा है और इससे अदर जो हायर योग्यता है यानी बी टेक वगैरह एम टेक वगैरह, वो इसमें मान्य नहीं रहेगा। तो ये भी इन्होंने मेंशन किया है। और यहाँ पर इन्होंने नीचे बोल दिया है a person who has appeared in the appearing in the final year exams of, जो आपकी फाइनल ईयर के एग्जाम होने वाली है, shall eligible to apply for the post but he and she shall have to submit proof of having acquired. आपका जो प्रूफ आपको देना होगा, यानी कि अपीयरिंग का उसमें बताना होगा आपको कि आप अपीयरिंग में इस साल से हो।
योग्यता का और आपका time of fix document verification के टाइम में आपको ऑनलाइन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद में जो डीवी होगा उस टाइम में आपका मार्कशीट होना चाहिए। तो ये यहाँ पर है, तो ये चीज़ आप ध्यान दें। बाकी मेरे अकॉर्डिंग आपका और कोई फॉर्म डाउट है वो नहीं होना चाहिए। फॉर्म भरने के रिगार्डिंग क्या आप फॉर्म भर सकते हो नहीं भर सकते हो, दसवीं आपने किया है, चाहे वो ग्रेस हो चाहे वो कुछ भी हो, आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। और इसके बाद में आपका आईटीआई है, वो जो ट्रेड मैंने बता दिया वो ट्रेड है तो आप फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा कोई आपका क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।